क्रोमोसोम्स। क्रोमोसोम्स न्यूक्लियोप्रोटीन के बने रेशे हैं जो सेल के न्यूक्लियस के अंदर पाए जाते हैं। ये जानदारों के मौरूसी औसाफ के हामिल होते हैं, यानी ये जीन्स के कैरियर होते। दूसरे लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं कि क्रोमोसोम्स में ही जीन्स पाए जाते हैं जो विरासत की इकाइयाँ हैं। लफ्ज़ Chromosome दरअसल दो लफ्ज़ों से मिलकर बना हुआ है, क्रोमो यानी रंगीन और सोमा यानी चीज़ें, यानी रंगीन चीज़ें। जब सेल को बेसिक डाइज के ज़रिए स्टेन किया जाता है तो क्रोमोसोम्स रंगीन हो जाते हैं और दिखाई देने लगते हैं। इसीलिए इनका ये नाम वाल्डेयर ने 1888 ईस्वी में रखा था। क्रोमोसोम्स आमतौर से दिखाई नहीं देते हैं। जब सेल डिवीज़न शुरू होता है तो प्रोफेज के दौरान क्रोमोनेमाटा के रेशे क्वाइल्ड होकर और उसके बाद फिर सुपर क्वाइल्ड होकर छोटे और मोटे धागों की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं और इस हालत में हम इन्हें Chromosome कहते हैं। और ये क्रोमोसोम्स इस वक्त आम लाइट माइक्रोस्कोप्स की मदद से आसानी से देखे जा सकते हैं। सेल डिवीज़न के मुकम्मल हो जाने के बाद क्रोमोसोम्स फिर से अनक्वाइल्ड हो जाते हैं और फिर से क्रोमेटिन के रेशे बनकर न्यूक्लियर रेटिकुलम की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं और इस हालत में उन्हें आम लाइट माइक्रोस्कोप की मदद से देखना तकरीबन नामुमकिन होता है। क्रोमोसोम्स खलिया की सबसे अहम चीज़ें हैं। ये जानदार के तमाम मौरूसी औसाफ के हामिल होते हैं, यानी एक जानदार की तमाम खसूसियात क्रोमोसोम्स की वजह से होती हैं। मिसाल के तौर पर कोई मटर का पौधा लंबा होगा या छोटा, कोई गाय सफ़ेद होगी या स्याह, किसी इंसान के बाल काले होंगे या भूरे, किसी शख्स का रंग गोरा होगा या काला। ये तमाम खसूसियात इन जानदारों के क्रोमोसोम्स में दर्ज होती हैं।
क्रोमोसोम्स में एक खूबी ऐसी होती है जो दुनिया की किसी दूसरी शय में नहीं होती है। Chromosome अपनी पूरी लंबाई में तकसीम होकर एक जैसे दो क्रोमोसोम्स बनाने की खूबी रखते हैं। इस अमल को रेप्लिकेशन कहा जाता है, यानी हर Chromosome अपनी पूरी लंबाई में तकसीम होकर दो क्रोमोसोम्स बना लेता है। मुख्तलिफ़ जानदारों के खलियों में क्रोमोसोम्स की तादाद मुख्तलिफ होती है, लेकिन किसी एक ख़ास स्पीसीज़ के किसी भी जानदार के किसी भी खलिए में क्रोमोसोम्स की तादाद हमेशा एक ही होती है। मिसाल के तौर पर इंसान के हर खलिए में छियालीस क्रोमोसोम्स होते हैं। अब कोई इंसान, चाहे वो चीन का हो, ऑस्ट्रेलिया का हो, अमेरिका का हो, यूरोप का हो, अरब का हो या हिंदुस्तान का हो, दुनिया के किसी भी मुल्क, किसी भी ख़ित्ते का, किसी भी नस्ल का इंसान अगर है तो उसके खलियों में छियालीस क्रोमोसोम्स ही होंगे, न उससे कम न उससे ज़्यादा। इसी तरह कुत्ते में अठहत्तर क्रोमोसोम्स, कबूतर में अस्सी क्रोमोसोम्स, बंदर में बयालीस क्रोमोसोम्स, मेढक में छब्बीस क्रोमोसोम्स, चूहे में छियालीस क्रोमोसोम्स और मच्छर में छः क्रोमोसोम्स होते हैं। पौधों में भी ठीक इसी तरह, जैसे गोभी में अठारह क्रोमोसोम्स, मकई में बीस क्रोमोसोम्स और चावल में चौबीस क्रोमोसोम्स होते हैं। किसी भी जानदार के जिस्मानी खलियों में क्रोमोसोम्स की जो तादाद होती है उसे डिप्लॉयड तादाद कहते हैं, जिसकी अलामत टू एन होती है। जिस्मानी खलियों में क्रोमोसोम्स हमेशा जोड़े के शक्ल में होते हैं, यानी दो क्रोमोसोम्स बिल्कुल एक तरह के होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं, और इन जोड़ों को हम कहते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम्स। यानी इंसान के एक खलिए में छियालीस क्रोमोसोम्स यानी तेईस जोड़े क्रोमोसोम्स होते हैं और ये तेईस जोड़े होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, बिल्कुल आइडेंटिकल, बिल्कुल एक तरह के क्रोमोसोम्स जोड़े जोड़े की शक्ल में होते हैं। तौलीद के अमल यानी रिप्रोडक्शन के लिए जो तौलीदी खलिए गैमेट्स बनते हैं उनमें Chromosome की तादाद घटकर आधी हो जाती है।
यानी हर जोड़े में से एक Chromosome एक गैमेट में जाता है और क्रोमोसोम्स की तादाद आधी हो जाती है, यानी इंसान के जिस्मानी खलियों में छियालीस Chromosome होते हैं, लेकिन इंसान के रिप्रोडक्टिव खलियों में, तौलीदी खलियों में सिर्फ तेईस क्रोमोसोम्स होते हैं। और क्रोमोसोम्स की ये तादाद, आधी तादाद, ये हैप्लॉइड कहलाती है और इसकी अलामत एन होती है। Chromosome की साख्त, Morphology of chromosome. Chromosome एक नहायत ही छोटे और बारीक रेशे का नाम है जिसकी लंबाई आमतौर से एक माइक्रोन से तीस माइक्रोन तक और मोटाई पॉइंट टू माइक्रोन से लेकर के टू माइक्रोन तक होती है। माइक्रोन एक बहुत छोटा यूनिट है, ये एक मिलीमीटर का हज़ारवां हिस्सा होता है। Morphology of chromosome, chromosome की साख्त। हर Chromosome में कई हिस्से पाए जाते हैं, जैसे pellicle, matrix, chromonemata, chromomere, centromere, secondary constriction, satellite और टीलोमेयर। पेलिकल। पेलिकल Chromosome के गिर्द पाया जाने वाला एक इंतहाई बारीक गिलाफ है जो Chromosome को घेर कर एक ख़ास शक्ल अता करता है। मैट्रिक्स, ये एक गाढ़ा और चिपचिपा रकीक है जिसमें क्रोमोनेमाटा के रेशे डूबे रहते हैं। क्रोमोनेमाटा ये स्प्रिंग की शक्ल के पेचदार, आपस में मजबूती से लिपटे हुए बिल्कुल एक जैसे दो लंबे रेशे हैं जो मैट्रिक्स में डूबे रहते हैं। इनमें से हर एक रेशे को क्रोमोनेमा कहा जाता है और दोनों को एक साथ क्रोमोनेमाटा कहते हैं। हर एक क्रोमोनेमा दरअसल डीएनए के रेशे और प्रोटीन के ज़र्रात से मिलकर बना होता है। क्रोमोमेयर, क्रोमोनेमाटा में थोड़ी-थोड़ी दूरी पर छोटी-छोटी फूली हुई जगह होती हैं जिनको क्रोमोमेयर्स कहते हैं। ये देखने में बिल्कुल ऐसे लगते हैं जैसे धागे में मोती पिरोए हुए हों। दरअसल ये वो हिस्से हैं जहां क्रोमेटिन मटेरियल ज़्यादा होता है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखने से पता चलता है कि असल में इस मुकाम पर क्रोमोनेमा के रेशे कुछ ज़्यादा पेचदार हैं।
सेंट्रोमेयर। हर Chromosome के तकरीबन बीच में एक जगह थोड़ा सा हिस्सा सुकड़ा हुआ दिखाई देता है, यानी यहाँ पर Chromosome बाकी पूरी लंबाई के मुकाबले में पतला होता है। इस जगह को प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन कहते हैं। इस जगह पर एक बारीक प्लेट जैसी शक्ल होती है जो प्रोटीन की बनी हुई होती है। इसे Kinetochore कहा जाता है। Chromosome का ये पूरा हिस्सा सेंट्रोमेयर कहलाता है। यही वो मुकाम है जहां खलिया की तकसीम के दौरान स्पिंडल फाइबर्स चिपकते हैं। सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन। चंद क्रोमोसोम्स में सेंट्रोमेयर के अलावा एक और मुकाम ऐसा होता है जहां Chromosome सुकड़ा हुआ होता है। उस मुकाम को सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन कहते हैं। इस मुकाम पर एक फूला हुआ हिस्सा भी होता है जिसको न्यूक्लियोलस ऑर्गेनाइजर कहते हैं, जो खलिया की तकसीम के दौरान इंटरफेस के मरहले में न्यूक्लियोलस की तश्कील में हिस्सा लेता है। सैटेलाइट। सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन आमतौर से Chromosome के किसी एक किनारे की तरफ होता है। उसके बाद Chromosome का जो बाकी हिस्सा होता है उसे सैटेलाइट कहते हैं। टीलोमेयर। Chromosome के दोनों आखिरी सिरे टीलोमेयर कहलाते हैं। ये दरअसल Chromosome के आखिरी सिरों पर वाक़ हिफाजती हिस्से हैं जो आखिर के डीएनए को बर्बाद होने या किसी दूसरे Chromosome के साथ उलझ जाने से बचाते हैं। Chemical composition of chromosome. Chromosome की कीमियाई बनावट। कीमियाई तौर पर Chromosome दरअसल क्रोमेटिन मटेरियल का बना होता है। हम जानते हैं कि क्रोमेटिन दो चीज़ों से बना हुआ है, न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन्स। क्रोमोसोम्स में दो किस्मों के न्यूक्लिक एसिड पाए जाते हैं, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड यानी डीएनए और राइबोन्यूक्लिक एसिड यानी आरएनए। Chromosome में डीएनए ही सबसे अहम शय है और ये तमाम मौरूसी औसाफ का हामिल होता है। तमाम जेनेटिक खूबियाँ डीएनए में ही दर्ज होती हैं और डीएनए Chromosome का एक बड़ा हिस्सा है, जबकि आरएनए बहुत थोड़ी मकदार में होता है, तकरीबन पाँच से दस परसेंट के करीब।
Chromosome में प्रोटीन भी पाए जाते हैं, दो किस्म के प्रोटीन होते हैं। ज़्यादातर जो प्रोटीन पाया जाता है वो हिस्टोन प्रोटीन है और बहुत थोड़ी मकदार में नन हिस्टोन प्रोटीन भी पाए जाते हैं। Chromosome में हिस्टोन प्रोटीन के अलावा पाया जाने वाला बाकी तमाम प्रोटीन नन हिस्टोन प्रोटीन कहलाता है, जो Chromosome को एक ख़ास साख्त अता करता है।